अभी थोड़ी देर पहले दोस्तों काफ़ी एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ हुई है, काफ़ी लोग आप में से शायद जानते भी होंगे। यस, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ अभी एक रिकॉर्ड जो कि एक पावर लिफ्टर है HAFTHOR, उन्होंने सेट करा है। हमें मालूम है उन्होंने एक, मैं बोलूँ तो कसम खाई है कि 501 किलो उठा करके नया WORLD RECORD सेट करना चाहते हैं 2 मई को और ब्रेक कर देना चाहते हैं सारे रिकॉर्ड्स। लेकिन अभी से थोड़ी देर पहले उन्होंने 470 किलो के डेडलिफ्ट्स उठा करके दिखाए हैं और आसानी से उठा लिए। मैं ये नहीं बोलूँगा बहुत आसानी से, लेकिन हाँ, एक पावर लिफ्टर को जितना स्ट्रगल करना चाहिए शायद उससे कम स्ट्रगल उन्होंने करा है उस वेट को पुल करने में। और हैरानी की बात है कि वो पहली बार लाइफ में उन्होंने उस वेट को अटैम्प्ट करा है और इतनी आसानी से उठा करके दिखाया है। यहाँ पर HAFTHOR लेकिन इससे भी ज़्यादा एक हैरानी वाली बात बोलते हुए नज़र आ रहे हैं और बोलते हैं कि मैं आज ही 501 किलो भी उठा सकता था, लेकिन नहीं, मई 2 तक हमें रुकना है ताकि सब लोग वेट करें उस दिन, और ऑनलाइन उस चीज़ को स्ट्रीम करने का इनका प्लान है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देख सके। खैर यहाँ पर बहुत कुछ बताने को नहीं है, लेकिन हाँ हैरान होने के लिए बहुत कुछ है। अभी जो इंसान 470 किलो इस तरीके से उठा सकता है, चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि 501 किलो भी वो उठा लेंगे जिम के अंदर। इससे पहले कई सारे लोग इनफैक्ट जो पावर लिफ्टर्स थे लाइक ब्रायन शॉ, वो बोल रहे थे 40-60% उनको लग रहा था कि वो उठा पाएंगे नहीं उठा पाएंगे, लेकिन अभी इस चीज़ ने काफ़ी हद तक लोगों का माइंड क्लियर कर दिया है कि 501 किलो उठाना भी उनके लिए पॉसिबल है। मैं ये नहीं बोल सकता कि 100% उठा ही लेंगे, लेकिन चांसेस काफ़ी ज़्यादा अभी नज़र आ रहे हैं। और HAFTHOR खुद इतने ज़्यादा इस टाइम पर कॉन्फिडेंट है, बोलते हैं कि मैं आज ही उठा लूँगा। इससे पहले उन्होंने 440 किलो पे 3 रेप्स में निकाले थे, लेकिन उस चीज़ को मैंने कवर नहीं करा क्योंकि वो कोई बहुत ज़्यादा भी हैवी वेट नहीं है। 440 किलो एक ऐसा वेट माना जाता है पावर लिफ्टिंग में जो कि ज़्यादातर पावर लिफ्टर्स अटैम्प्ट कर पाते हैं। लेकिन क्या होता है, जैसे ही वो वेट 460 तक जाता है तो बहुत ही गिने चुने पावर लिफ्टर्स रह जाते हैं उसको लिफ्ट करने के लिए, और 470 पे तो शायद एक आधी बचता है बड़ी मुश्किल से, शायद, या फिर वो भी ना हो। यहाँ पर जो HAFTHOR के टीम मेंबर्स थे उन्होंने एडी हॉल को साफ साफ चिढ़ाते हुए बोला कि ये प्लेट्स हम तुम्हारे आगे गिन रहे हैं और ये मेटल की प्लेट्स हो सकते हैं, हो सकता है हैवी प्लास्टिक की भी बनी हो, बाकी सोचने वाले की अपने ऊपर निर्भर करता है। तो इस तरीके से उन्होंने मतलब ताना मारा है एडी हॉल को सीधा सीधा। खैर HAFTHOR अभी अपने करियर की पीक पर है पावर लिफ्टिंग में, और पावर लिफ्टिंग की दुनिया में कंटिन्यूसली एक पीक मेंटेन करके रखना पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि ये स्ट्रेंथ का स्पोर्ट है। लेकिन अभी यहाँ पर ये ऐसी स्टेज पर है HAFTHOR के किसी भी बड़े से बड़े, दुनिया के सबसे बड़े पावर लिफ्टर को भी चैलेंज दे सकते हैं और काफ़ी हैवी वेट उठा सकते हैं, जो कि हम इस वाली वीडियो में होते हुए देख भी रहे हैं। तो अब 2 तारीख को ये देखने में मज़ा आएगा कि क्या होता है, 500 किलो वज़न उठेगा नहीं उठेगा। आप लोग कमेंट्स में मुझे नीचे बताइएगा आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं। फिलहाल के लिए ये था इस वीडियो में एक छोटा सा अपडेट था। मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, गुड बाय, शुक्रिया।